नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं ज्योतिषाचार्य Rakesh Pathak अभी कुछ वीडियो से आपको बता रहा हूं कि कुंडली में कौन-कौन से योग बनते हैं जो हम लोग देख नहीं पाते और जिसकी वजह से प्रेडिक्शन ठीक से नहीं हो पाती। तो बहुत से योग ऐसे हैं जो कुंडली में होते हैं और हम नहीं देख पाते, क्योंकि रिजल्ट्स हमें मिलते हैं तो हम सोचते हैं कि यार रिजल्ट्स तो कुछ और मिल रहे हैं, लेकिन योग के बारे में हमारा ध्यान नहीं गया। तो योग अगर देखेंगे तो हमें मालूम चलेगा कि हाँ, हमारी कुंडली में ऐसे योग भी हैं और इस तरह के परिणाम भी हम लोगों को प्राप्त हो सकते हैं अपनी कुंडली से। तो आज मैं बताऊंगा आपको वाणी के बारे में कि वाणी का भी योग है कि वाणी का योग कैसा रहता है, कि आदमी की वाणी कैसी होगी, सॉफ्ट वाणी होगी, हार्ड वाणी होगी, कठोर बोलेगा, मधुर बोलेगा, कैसा बोलेगा, उसकी वाणी कैसी होगी, उसके बारे में भी बहुत अच्छा वर्णन किया गया है फल दीपिका में, बृहत पाराशर होरा शास्त्र में, और उसको आप देख सकते हैं और देख के आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपकी कुंडली में क्या रोल, क्या योग बैठता है। कहते हैं यदि शनि दूसरे घर में हो, किसी के शनि दूसरे घर में हो तो जातक की वाणी स्पष्ट नहीं होती और उसकी भाषा भी शिष्ट नहीं होती। मतलब दूसरे घर में शनि हो, दूसरा घर वाणी का घर भी होता है, तो ऐसा जातक की वाणी जो है वो स्पष्ट नहीं होती और उसकी वाणी में शिष्टाचार भी कमी होती है, शिष्टाचार की कमी होती है। दूसरे घर में बृहस्पति हो या केतु हो तो ऐसा जातक बहुत ही चतुर होता है या निपुण होता है। दूसरे घर में बृहस्पति हो या केतु हो तो ऐसा जातक बहुत ही चतुर होता है या निपुण होता है। दूसरे घर में सूर्य या मंगल हो तो जातक की वाणी प्रतिकूल होती है, वो दूसरों की बातों को काटता है सूर्य या मंगल होने पर, क्योंकि मंगल बहुत लॉजिकल होता है, लॉजिक की बात करता है, वो हमेशा दूसरों की बात काट के कहता है कि नहीं मेरे हिसाब से लॉजिक ये है। तो दूसरे घर में अगर सूर्य या मंगल किसी के है तो ऐसा जातक की वाणी प्रतिकूल होती है, वो दूसरों की बातों को काट देता है। चंद्रमा दूसरे घर में हो तो जातक बहुत बोलने वाला होता है, चंचल है चंद्रमा, सोलह कलाएं होती हैं, तो ऐसा जातक बहुत बोलने वाला होता है जिसके दूसरे भाव में चंद्रमा हो। दूसरे भाव में बुध हो तब तब जातक की वाणी बहुत ही युक्तिपूर्ण होती है, उसका भाषण जो होता है बहुत ही चतुराई से भरा भाषण होता है, बहुत अच्छा होता है, जहां देता है, जिस भाषण को देता है लोगों को लुभा लेता है, ये उसके अंदर आदत होती है। और जिस जातक की कुंडली में दूसरे भाव में राहु होता है तो उसकी वाणी में दीनता आ जाती है। दीनता मीन्स कि उसकी वाणी निम्न बन जाती है, अच्छी वाणी नहीं रहती है उसकी, ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल दीनहीन सी वाणी है उसकी, अपने ऊपर वाणी पर ढंग से कंट्रोल नहीं कर पाता। ये प्रॉब्लम उसके हो जाती है जिसके दूसरे भाव में राहु हो। तो ये था वाणी के बारे में। आज हम पढ़ते हैं तीसरे भाव का विचार भाई बहनों के बारे में। ये भी बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज है जिसके भी योग आपको देखने चाहिए जो बहुत जरूरी है।
भाई बहन का विचार हम तीसरे घर के स्वामी भातृकारक मंगल या मंगल के साथ बैठे हुए ग्रहों से करते हैं। मंगल छोटे भाई बहनों का कारक है, ये हम जानते हैं। तो या तो तीसरे घर का स्वामी भाई बहनों को दर्शाता है, या भातृकारक जो हमारे अमात्य कारक आत्मकारक जैमिनी में है, ऐसी भातृकारक हमारा मंगल या मंगल के साथ बैठे हुए ग्रह, ये ग्रह जो होते हैं ये हमारे काम करते हैं। तो हम लोगों को क्या लेना है, जो भी तीसरे भाव का स्वामी हो वो छोटे भाई बहनों को दिखाता है। तीसरे भाव का कारक कौन है? मंगल है, जो भातृ कारक भी कहलाता है, उसको लेना है या उसके साथ बैठे हुए ग्रहों को विचार करना है, तब हम बता पाएंगे कि कैसा हमारा जीवन होगा और कैसे भाई बहनों का सुख रहेगा। यदि सूर्य मंगल और तीसरे घर का स्वामी, सूर्य मंगल और तीसरे घर का जो भी तीसरे भाव का स्वामी है वो सब तीसरे में बैठे हों तो जातक बहुत ही साहसी और पराक्रमी होता है। अगर सूर्य मंगल तीसरे भाव में बैठे हों और तीसरे भाव का स्वामी भी तीसरे भाव में बैठा हो तो ऐसा जातक बहुत ही पराक्रमी होता है। राहु केतु तीसरे में हो तो जातक बहुत साहसी होता है। राहु केतु तीसरे में हो कि राहु को बाहुबली कहा गया है, तो राहु केतु तीसरे में हो तो ऐसा जातक बहुत साहसी होता है। यदि तीसरे में बुध हो तो ऐसा मनुष्य इम्पेशेंट होता है, मतलब वो चीजों को सुनता नहीं है, धैर्यहीन होता है, उसमें धैर्य की कमी होती है। तीसरे में अगर बुध बैठा होता है तो। तीसरा भाव कमजोर हो, कमजोर मीन्स कि उसका भाव, उसका भावेश, उसका कारक तीनों कमजोर हों और उसको बृहस्पति या मंगल देखते हों तो जातक के भाई तो होंगे। तीसरा भाव अगर कमजोर है लेकिन बृहस्पति देख रहा है या मंगल देख रहा है तो जातक के भाई बहन तो होंगे छोटे, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। अगर तीसरा भाव बहुत कमजोर है, ना बृहस्पति देख रहा है ना मंगल देख रहा है तीसरे भाव को, तब ऐसा हो सकता है कि जातक के छोटे भाई बहन ना हो। बृहस्पति ग्यारहवें में हो तो बड़े भाई से दुख होता है, ये भी एक श्लोक है, इसका भी अर्थ दिया हुआ है इसके अंदर कि बृहस्पति यदि ग्यारहवें भाव में हो तो बड़े भाई से दुख होता है। यदि ग्यारहवें भाव में मंगल हो और उस पर शनि की दृष्टि हो तो बड़े भाई बहन नहीं होते। ग्यारहवें भाव में मंगल हो और उस पर शनि की दृष्टि हो तो आपके बड़े भाई बहन नहीं होते। तीसरे घर का स्वामी छठे में या आठवें में हो, तीसरे घर का स्वामी छठे या आठवें हो तो भाइयों की यानी भाई बहनों की, जो छोटे भाई बहन हैं उनकी समय से पहले मृत्यु हो जाती है या वो कम आयु के रहते हैं, ऐसा माना जाता है। तो मृत्यु तो आप छोड़ दीजिए या कल अल्पायु छोड़ दीजिए, पर यह समझिए कि उनका सुख आपको प्राप्त नहीं हो पाता, वो स्वास्थ्य में उनके प्रॉब्लम हो सक, हो सकती है।
अगर तीसरे घर का स्वामी छठे हो या आठवें हो, क्योंकि छठा भाव संघर्ष का भाव होता है, आठवां भाव कलह और पीड़ा का भाव होता है, कष्ट का भाव होता है। तो तीसरे घर का स्वामी अगर छठे भाव या आठवें भाव में चला गया तो कलह भुगतेगा। तो ऐसे भाइयों के, छोटे भाई बहनों के जीवन में संघर्ष रहता है या वो कष्ट में व्यतीत होता है। बड़े भाई से अनबन या खटपट हो सकती है, बड़ा भाई जातक की कोई हानि करे, ये सब प्रॉब्लम्स जातक के साथ हो सकती है। तो ये था तीसरे भाव का विचार जो आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, उससे मोटिवेशन बढ़ता है। इसके अलावा एडवांस astrology का कोर्स हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, रेमेडीज का कोर्स करने जा रहे हैं, प्रोफेशन का कोर्स करने स्टार्ट जा रहे हैं। जो लोग भी इंटरेस्टेड हों वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।